iphone me lock screen se camera kaise hataye। जी दोस्तों, अगर आप जो है अपने iphone में camera को हटाना चाहते हो lock screen से तो कैसे हटता है, चलिए मैं आपको बताऊंगा। सबसे पहले हम इसको हटाते क्यों हो वो मैं आपको बताता हूँ। जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पे मैंने अपना जो iphone है उसको लॉक कर दिया है और lock screen यहाँ पे ओपन हो चुका है। ठीक है, ये आप देख सकते हो। अगर यहाँ पे कोई भी पर्सन मेरा जो है iphone का जो ये camera ऐप है, जैसे कि आप देख सकते हो, इस पर क्लिक करेगा, ये जैसे कि मैं आपको दिखाता हूँ इस तरीके से, ठीक है, तो ये ओपन हो जाता है, ये आप देख सकते हो, ठीक है ना। और उसके बाद वो जो इस्तेमाल करना शुरू कर देता है, जैसे कि आप देख सकते हो, ठीक है ना। इस कारण से हम जो है अपने iphone में ये जो camera वाला जो ये ऑप्शन है इसको हटाना चाहते हैं तो कैसे हटेगा वो मैं आपको बताऊंगा। दोस्तों फिलहाल यहाँ पे मैं जो अपना iphone है उसको अनलॉक कर देता हूँ। ये देखिए मैंने अनलॉक कर दिया। और यहाँ पे मैं आपको बताना चाहूँगा, अभी तक जो है आपको जो है अपने iphone में ऐसा कोई ऑप्शन नहीं दिया गया है जिससे आप जो अपने lock screen में से camera ऐप को हटा सकते हो, वहाँ से जो ऑप्शन दिख रहा है उसको गायब कर सकते हो करके। लेकिन आपको एक ऑप्शन मिलता है जिससे आप जो है अपने camera वाला जो ऑप्शन है उसको आप जो है यहाँ पे लॉक कर सकते हो, हाइड कर सकते हो, ठीक है। इस तरीके से आप क्लिक करके ओपन करेगा कोई तो ये ओपन नहीं होगा। कैसे करते हैं वो सेटिंग, चलिए मैं आपको बताता हूँ। उसके लिए आपको जो है सबसे पहले तो हमारा जो YouTube channel है उसको SCRIBE कर लेना है और बेल आइकन को आपको आल पे सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद आपको जो है अपने iphone के सेटिंग ऐप पे चले जाना है। जैसे ही आप जो अपने iphone का सेटिंग ऐप ओपन करोगे इस तरीके से आपका ओपन हो जाएगा आपके iphone का सेटिंग ऐप। अब यहाँ पे आपको नीचे आना है और नीचे आने के बाद आपको मिलेगा स्क्रीन टाइम। स्क्रीन लॉक का जो है camera ऐप ओपन नहीं होना है, वो सेटिंग करना चाहते हैं तो स्क्रीन टाइम पे हम क्लिक करेंगे। उसका नीचे आएंगे, यहाँ पे मिलेगा कंटेंट एंड प्राइवेसी, इस पे आपको क्लिक कर देना है। अब यहाँ पे आपको काफ़ी तरीके का ऑप्शन मिलेगा, तो यहाँ पे अलाउड ऐप पे क्लिक कर देना है। अब यहाँ पे आपका जो iphone है उसका जो lock screen है उसका पासकोड आपको डालना है, ठीक है। तो यहाँ पे मैं अपना जो iphone है उसका lock screen का पासकोड डाल दिया। अब यहाँ पे काफ़ी तरीके का ऑप्शन आ रहा है, तो यहाँ पे आपको camera दिखाई देगा। camera के बगल में ये जो एनेबल है इसको आपको डिसेबल करना होगा। ये देखिए मैंने डिसेबल कर दिया। अब यहाँ पे बैक चले जाएंगे और बैक चले जाएंगे और बैक चले जाएंगे, पूरा बैक हो जाएंगे हम यहाँ से। और उसके बाद हम जो है अपने iphone में अगर लॉक करते हैं अपने iphone को, तो ये देखिए camera का जो ऑप्शन तो दिखाई दे रहा है लेकिन ये काम नहीं करेगा क्योंकि ये लाइट कम दिखाई दे रहा है, देखिए इसके मुताबिक, ठीक है, और ये काम नहीं करेगा। ये देखिए ये ऑप्शन आपका जो है डिसेबल हो चुका है, ठीक है ना। इस तरीके से आप डिसेबल कर सकते हो। उसके बाद अगर आपका जो iphone है उसको आपका जो कोई फ्रेंड है या फिर फैमिली मेम्बर है वो इस तरीके से उसको क्लिक करेगा और ओपन करेगा तो ये ओपन नहीं होगा, ठीक है ना। तो इस तरीके से आप कर सकते हो। और यहाँ पे आप जो है इस तरीके से सेटिंग कर लोगे, उससे क्या होगा यहाँ पे, लेकिन आपका जो iphone है उसको अगर आप जो है यहाँ से ओपन करोगे, जैसे कि यहाँ पे आपको कैमरा ऐप आपको दिखाई ही नहीं देगा। ये आप देख सकते हो, इस तरीके का दिक्कत आता है। यहाँ पे आपको कहीं पे कैमरा ऐप नहीं दिखाई देगा, ठीक है ना। तो ये दिक्कत आ जाता है दोस्तों, इसलिए हम जो है वापस से चले जाएंगे और यहाँ पे जो ऑप्शन था उसको हम जो है दोबारा से एनेबल कर देंगे। जैसे कि यहाँ पे मैं आपको बता दूँ, यहाँ पे स्क्रीन टाइम पे हम चले जाएंगे और यहाँ पे इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ से आप जो है जैसे बताया था इस पर चले जाएंगे और यहाँ से पासवर्ड डालेंगे हमारे iphone का और यहाँ से इसको हम जो है अनेबल कर देंगे। मैं एक बार आपको और अच्छे से बताता हूँ, अगर आप इसको डिसेबल कर दोगे तो यहाँ से तो हट जाएगा lock screen से, ये आप देख सकते हो। उसके साथ साथ ही दोस्तों अगर आप जो है यहाँ पे देखोगे कहीं पे कैमरा ऐप तो आपको नहीं दिखाई देता है, ठीक है। इस तरीके से दिक्कत आता है, ये आप देख सकते हो कहीं पे नहीं दिखाई देता है, ठीक है ना, छिप जाता है, वो कहाँ पे चला जाता है किसी को समझ नहीं आएगा, ठीक है ना, ये आप देख सकते हो। तो ये दिक्कत आता है। चलिए हम जो वापस से यहाँ पे जब आए थे और इसको हम जो है एनेबल कर देते हैं वापस से, और उसके बाद यहाँ पे आप सर्च करोगे कैमरा तो भी आपको दिख जाएगा। ये देखिए ये आ गया, ठीक है ना। तो आज की इस वीडियो में मैंने आपको बताया कैसे आप जो अपने iphone में कैमरा ऐप को हटा सकते हो लॉक स्क्रीन, lock screen से, जो कि पॉसिबल है, लेकिन आपको कैमरा ऐप दिखेगा ही नहीं, आपका भी आप ओपन खुद नहीं कर पाओगे, ठीक है। इस तरीके से प्रॉब्लम आता है, तो मैंने आपको बता दिया। उसके अलावा आप चाहो तो कैमरा ऐप पे लॉक लगा सकते हो, जिससे आपके जो iphone है उस पर जो है कैमरा ऐप को कोई भी ना ओपन कर पाए करके, ठीक है। तो अगर आपको जो है जानना है कैसे आप जो अपने iphone में कैमरा ऐप पे या फिर किसी भी ऐप पे जो है लॉक लगाना चाहते हो, तो इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में चेक करो, आपको एक वीडियो का लिंक मिलेगा। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिखा रहेगा iphone में ऐप में लॉक कैसे लगाए। उस वीडियो को देख के आप जो है अपने कैमरा ऐप पे लॉक लगा लीजिए दोस्तों, ठीक है। तो चलिए दोस्तों मैं मिलता हूँ किसी नए वीडियो पे, तब तक के लिए गुड बाय दोस्तों। चलिए मैं मिलता हूँ किसी नए वीडियो पे, तब तक के लिए मचाते रहो।